गुड मॉर्निंग, राधे राधे। आज मौसम बहुत ही मस्त था तो मैं सुबह सुबह ही उठ गई थी और आज मैं अपने ब्रेकफास्ट में बनाने वाली हूँ शिमला मिर्च और आलू की एक अनोखी सी सब्जी जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे घर पे ट्राई कर सकते हो।
तो इसे
इसे बनाने के लिए हम दो बड़े साइज़ के आलू, दो प्याज, दो शिमला मिर्च, एक टमाटर, चार हरी मिर्च और कुछ लहसुन की कलियाँ और अदरक को छील लिए। आलू को हम ऐसे पीसेस में कट कर लेंगे। आलू को ना छोटा कट करना है ना बड़ा करना है, मीडियम सा पीसेस में हम इसे कट कर लेंगे जिससे इसे फ्राई करने पे ये अच्छे से सीज जाए और ज़्यादा गले भी ना, खड़ी खड़ी रहे हमारी आलू। तो हमने आलू को कट करने के बाद शिमला मिर्च को भी बड़े पीसेस में कट कर लिया। आलू को कट करके एक पानी से अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद शिमला मिर्च को भी ऐसे बड़ी बड़ी पीसेस में हम कट कर लेंगे। और प्याज के ना, प्याज को दो तरीके से कट करेंगे, एक तो फाइन चॉप करेंगे और एक प्याज को हम ना पल्प निकाल लेंगे।
सबसे पहले प्याज को हम सिक्स पीसेस में ऐसे कट कर लिए और इसके पल्प को निकाल लिए। लास्ट में जो छोटी हिस्से बचे हैं ना, उसको हम छोटे छोटे चॉप कर लेंगे।
तो प्याज के पल्प को निकालने के बाद जो बच गए उसे छोटा छोटा हम चॉप कर लेंगे। तो हमारा ये प्याज हो गया। टमाटर को भी एकदम फाइन चॉप करना है हमें, एकदम फाइन होने चाहिए जिससे ना आपकी ग्रेवी बहुत ही सही बने और टमाटर अच्छे से ग्रेवी में गल जाए। मिर्च में भी हम कट लगा लेंगे और ये हमारा ग्रेवी का तैयारी हो गई है। बस अब हमें अदरक लहसुन को ना अच्छे से कूट लेना है, इसे अच्छे से क्रश कर लेंगे जिससे ना ये एकदम पेस्ट जैसा ही बन जाए। तो अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें चढ़ाएंगे सरसों का तेल और सरसों के तेल में हम फ्राई करेंगे सबसे पहले आलू। आलू को तीन से चार मिनट हाई फ्लेम पे हम अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को ऐड करके दो मिनट आप हाई फ्लेम पे फ्राई कर ले। अब हम ऐड कर देंगे इसमें प्याज के पल्प और इसे भी एक मिनट बस फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पे इन सब के साथ। और फिर हम इसे ना निकाल लेंगे प्लेट में और सेम कढ़ाई में हम ग्रेवी बनाएंगे।
अब हम यहाँ पर सरसों का तेल ऐड करेंगे ग्रेवी के अकॉर्डिंग और तेल में जाएगा जीरा, आधी छोटी चम्मच जीरा ऐड किए। उसके बाद सौंफ थोड़ा सा ऐड करेंगे, थोड़ा सा सरसों के दाने और थोड़ा सा मेथी ऐड करके फटाफट इसमें प्याज ऐड कर देंगे। मेथी को ज़्यादा जलाना नहीं है, वरना ये कड़वा हो जाएगा। तो हम इसे ना फ्राई करेंगे प्याज को थोड़ी देर। फिर हम ऑयल में ही ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर और मिर्च पाउडर, जिससे ना हमारी सब्जी का कलर बहुत ही सही आएगा। तो यहाँ पर हल्दी और मिर्च पाउडर ऐड करके एक मिनट भून लेंगे ऑयल में। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे कुटे हुए अदरक लहसुन और इसे भी एक मिनट फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चॉप्ड टमाटो और जैसे ही टमाटर आया हम इसमें ऐड कर देंगे नमक और टमाटर को गलने तक फ्राई कर लेंगे। टमाटर को बहुत अच्छे से भूनना है हमें जब तक ये गल ना जाए। इस स्टेज तक टमाटर को भूनने के बाद इसमें जाएगा बेसन एक चम्मच और बेसन को बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दही वाला मसाला। जब तक हमारे बेसन भून रहे हैं हम बना लेते हैं अपना दही वाला मसाला।
तो
दो बड़े चम्मच मैंने दही का यूज़ किया है। इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे और आधी चम्मच चीनी। चीनी इसलिए ऐड किया है क्योंकि दही ये वाली थोड़ी खट्टी है। अगर खट्टी दही नहीं है तो आप चीनी को स्किप कर सकते हैं। ऐसे ना खट्टा मीठा का बैलेंस बना रहेगा तो आप चीनी को ज़रूर यूज़ करें। दही ऐड करने के बाद आप फटाफट इसे मसाला में मिक्स करें और दो मिनट पका लें। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो हमने डेढ़ कटोरा पानी का यूज़ किया है। पानी आप ज़्यादा यूज़ ना करें, बस आपकी सब्ज़ी थोड़ी जूसी होनी चाहिए, ज़्यादा भी ग्रेवी सही नहीं लगती। तो हम इसमें एक बॉयल आने देंगे। उसके बाद आलू शिमला मिर्च को ऐड करके पाँच मिनट ढक के पकने देंगे लो फ्लेम पे। उसके बाद पाँच मिनट बाद हमारी सब्ज़ी लगभग बन जाएगी। हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला और उसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। गरम मसाला कसूरी मेथी ऐड करके हम एक मिनट बस पका लेंगे हाई फ्लेम पे और ये हमारी
शिमला मिर्च आलू प्याज की टेस्टी सब्जी बनके तैयार हो गई।
और हाँ, लास्ट में आप वो कटी हुई हरी मिर्च डालना नहीं भूलना। इसे डाल के आप फ्लेम को बंद कर देना और थोड़ी देर बाद इसे सर्व कर लेना।
थोड़ी ही देर में आपकी सब्जी गाढ़ी हो जाएगी, एकदम जूसी। तो आप इसे सर्व कर सकते हो रोटी के साथ। आपको ये सब्जी बहुत ही अच्छी लगेगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my videos.